उस पर एक्शन ले सकते थे, केस कर सकते थे।
आया है ये ये बिल्कुल गलत है। जो भी कानूनी कार्रवाई हो सके वो बननी चाहिए।
तो ये तो कहा जा रहा है कि लाइमलाइट के लिए भी किया जा रहा है।
हर चीज़ के लिए कानून बना है कि क्या दंड का क्या क्या अपराध का क्या दंड होगा, तो उस पर कानूनी रूप से कार्रवाई करना चाहिए। ये सब आके बातें बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है।
अच्छा, आपके बड़े भाई जिनको मानते हैं पवन जी पे इल्ज़ाम लग रहा है कि सीधे सीधे वहीं करवा रहे हैं भैया, इसके पीछे उन्हीं का हाथ है, पवन सिंह का हाथ है।
नहीं नहीं,
आप क्या
तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। दोस्तों अभी हम लोग जा रहे हैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में। किनका प्रेस कॉन्फ्रेंस है?
रॉक स्टार भोजपुरी के रितेश पांडे भैया,
उनका Interview लेंगे, लेकिन मेरा मोबाइल चार्ज नहीं है, भैया लेंगे, है ना।
हाँ
तो चलिए वीडियो में बन रहिएगा।
आज हमारे साथ है भोजपुरी के सुपरस्टार और जिनको मैं प्यार से रॉक स्टार भी बोलता हूँ, मेरे बड़े भैया भी मानता हूँ, रितेश पांडे जी। तो सबसे पहले तो स्वागत करना चाहेंगे टुडे न्यूज़ में, कैसे हैं?
बहुत बढ़िया।
और आज बता दूं कि बहुत ही स्पेशल मोमेंट पे यहाँ पे हम लोग मौजूद है, उपस्थित है, प्रेजेंट है। भैया का गाना जो आया है पतली कमरिया आए हाय हाय, जो कि अभी वायरल चल रहा है, आदिशक्ति फिल्म्स, आदिशक्ति कंपनी से गाना रिलीज हुआ है। तो भैया गाने के बारे में दो शब्द।
बहुत ही धमाकेदार गाना है, ऐसा है कि डांस करने वाला गाना है। जो भी सुनेगा वो डांस करने से उसके पैर आप अपने आप थिरकने लगेंगे।
अच्छा,
तो इसी को ध्यान में रख के बनाया गया है गाना कि लोग झूमे।
रितेश पांडे और अनिशा पांडे की जो कॉम्बिनेशन है, केमिस्ट्री है, और अंतरा सिंह प्रियंका की आवाज़, क्या उम्मीद है कि कितना पब्लिक इसको पसंद करेगी, सपोर्ट करेगी?
उम्मीद तो यही है कि लोग पसंद करें। और कलाकारों की क्या होती है और इच्छा की, जो इतना मेहनत करके लोग बनाते हैं कंटेंट, उसे लोग पसंद करें, इससे ज़्यादा क्या चाहिए।
जी, दो लाइन गुनगुना देते हल्का हल्का, मजा आ जाता।
आय हाय हाय बोली है, ठीक ना? कि पतरी कमरिया तोरी आए हाय हाय, अल्लाह चके तो गोली चले धाए धाए धाए। अरे पतरी कमरिया तोरी आए हाय हाय, अल्लाह चके तो गोली चले धाए धाए धाए।
क्या बात है। अच्छा, जैसा कि गाना आया आदिशक्ति फिल्म से, लेकिन मानना था कि रितेश पांडे और आदिशक्ति फिल्म्स में थोड़ा सा मतभेद हो गया, अनबन हो गया, लेकिन फिर गाना आता है आदिशक्ति फिल्म से, ऐसा कुछ है क्या?
<laughs> ऐसा कुछ नहीं है। ऐसा किसका मानना था?
ऐसा जो ह्यूमर उड़ा था पब्लिक में,
ये जो र्यूमर तो र्यूमर होता है।
ये गलत है, गलत है।
हाँ, गलत।
अच्छा, ये बताइए, जो स्ट्रगलर्स हैं अपने भोजपुरी इंडस्ट्री में, जो स्ट्रगल कर रहे हैं, जो नए नए लड़के हैं लड़कियां हैं, उनको भोजपुरी इंडस्ट्री में आने से पहले एक जातिवाद का कार्ड दिखाना पड़ता है क्या कि मैं राजपूत जाति से आता हूँ, यादव से आता हूँ, ब्राह्मण से आता हूँ, क्योंकि भोजपुरी इंडस्ट्री धीरे धीरे जातिवादित इंडस्ट्री में बदलती जा रही है, तो इस इस पर रितेश पांडे क्या कहेंगे?
ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर पर्टिकुलर जात के लोग प्यार देते तो लोग इतने बड़े बड़े स्टार नहीं होते। हम लोग जो छोटे मोटा काम कर पाते हैं नहीं कर पाते हम लोग। हम लोगों को हर एक जाति के लोग समान रूप से प्यार देते हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जात का कार्ड दिखाना पड़ता है। हाँ, कुछ लोगों के अंदर ये मानसिकता है तो रहे, उससे क्या फ़र्क पड़ता है। ऐसा ऐसा पूरे भोजपुरी का नहीं, भोजपुरी भाषी जो भोजपुरी बोलता है बोले का हो का हलबा, तो जो ये बोल रहा है कि का हो का हलबा, वो सारा भोजपुरी की जाति का, वो सारे भोजपुरिया हैं, उनकी, उनमें क्या जात पात, हम सब एक हैं भोजपुरी बोलने वाले सुनने वाले।
अच्छा, एज अ फादर आपसे क्वेश्चन मैं पूछना चाहूँगा, क्योंकि रितेश पांडे जी भी फैमिली वाले हो चुके हैं, फादर भी बन चुके हैं, भोजपुरी के ही सुपरस्टार खेसारी जी हैं जिनको ट्रेंडिंग स्टार, हिट मशीन, बहुत सारे नामों से नवाजा गया है। उनकी बेटी पे गाना बनाया जाता है फोटो लगा लगा के थंबनेल पे, तो पूरा भोजपुरी इंडस्ट्री कह रहा है कि एकजुट होकर खेसारी जी को सपोर्ट किया जाए, और कुछ लोग खेसारी जी के विपक्ष में अभी भी हैं क्योंकि उनका कहना है कि खेसारी जी ने भी नीलुआ पिलुआ पड़ी जैसे गाने गाए हैं। तो क्या रितेश पांडे सभी खेसारी जी के सपोर्ट में है या नहीं?
बिल्कुल, हम सारे भोजपुरी में काम करने वाले जिनका भोजपुरी से पेट चलता है, आज के डेट में भले खेसारी जी ने पहले गाया नीलुआ पिलुआ पड़ी, लेकिन आज तो वो नहीं गा रहे हैं ना। आज हमने बहुत दिनों से नहीं सुना है उनका कोई इस टाइप का गाना। आज के डेट में वो नहीं गा रहे हैं और आज के डेट में हम सभी को खेसारी जी के साथ खड़े होना चाहिए, क्योंकि किसी की बेटी पे गाना आया है, ये, ये बिल्कुल गलत है। जो भी कानूनी कार्रवाई हो सके वो बननी चाहिए।
तो ये तो कहा जा रहा है कि लाइमलाइट के लिए भी किया जा रहा है, क्योंकि खेसारी जी चाहते तो गाना ब्लॉक हो सकता था, उस पर एक्शन ले सकते थे, केस कर सकते थे, लेकिन बार बार लाइव आके
तो करना वही चाहिए, करना वही चाहिए। उस पे कान-, देखिए, हम लोग एक कानून के संरक्षण में रहते हैं।
जी।
हर चीज़ के लिए कानून बना है कि क्या दंड का क्या, क्या अपराध का क्या दंड होगा, तो उस पे कानूनी रूप से कार्रवाई करना चाहिए। ये सब आके बातें बोलने से कोई फ़ायदा नहीं है।
अच्छा, आपके बड़े भाई जिनको मानते हैं पवन जी पे इल्ज़ाम लग रहा है कि सीधे सीधे वहीं करवा रहे हैं भैया, इसके पीछे उन्हीं का हाथ है, पवन सिंह का हाथ है, आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं नहीं, जितना मैं उनको जानता हूँ वो भोला बाबा है, अपने में मस्त रहते हैं और अपने आसपास के लोग चार पांच लोग रहते हैं, उनसे हंसी मजाक करते रहते हैं।
अच्छा।
उनके पास इतना टाइम नहीं है कि वही सब कराएं।
अच्छा, लास्ट में जाते जाते पब्लिक से क्या कुछ कहना चाहेंगे, क्या प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं, क्या एल्बम्स आने वाले हैं?
अभी पतरी कमरिया आय हाय हाय आया है, खूब सुनिए और मज़ा लीजिए, और लाइन से बहुत सारे प्रोजेक्ट आ रहे हैं, आप लोग को अपडेट दिया जाएगा।
ये हमारे साथ थे रितेश भैया, रितेश पांडे जी। अब बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, मिलेंगे फिर नेक्स्ट एपिसोड में, अच्छी अच्छी बातें होंगे भैया। तब तक के लिए इतना ही, नमस्कार।